क्या आप जानते हैं ट्रेन टिकट बुकिंग में आरेसी क्या होता है नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे से टुप चैनल यात्तिरी सुब्धा में आज किस बुड़म जानेंगे ट्रेन टिकट बुकिंग में आरेसी क्या होता है तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों अक्सर जब हम train ticket book करते हैं तो हमें वहाँ पर कभी कभी available सो होता है कभी वहाँ पर waiting list सो होता है तो कभी वहाँ पर RAC सो होता है अक्सर passengers को इस बात का doubt होता है कि train ticket booking में RAC का क्या मतलब होता है या RAC ticket क्या होता है दोस्तों RAC का मतलब है reservation against cancellation इसका मतलब है जिन लोगों ने train में confirm ticket book कर रखा है अगर वो अपना ticket cancel करते हैं तो ऐसे में जिन passengers ने RAC ticket book कर रखा है उनका ticket confirm हो जाता है दोस्तों RAC में अगर कोई passenger train ticket book करता है ऐसे में उन्हें side lower birth में half seat मिलती है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पे यहाँ पर सोहूरा है RAC 101 इसका मतलब है कि अभी जो ticket book होगी वो RAC में होगी आप माल लीजिए अगर आप इसमें ticket book करेंगे तो आपको जो birth मिलेगी दोस्तों आपको side lower birth में half seat मिलेगी तो RAC का मतलब है reservation against cancellation और अगर आप इसमें ticket book करेंगे तो आपको side lower birth में half seat मिलेगी और half seat किसी अन्य वक्ती को अलॉट की जाएगी तो इस वीडियों में जाना train ticket booking में RAC क्या होता है और इसमें कौन सी seat मिलती है इसकी अधिक जानकारी के लिए आप description box को भी चेक कर सकते हैं प्लिस इस वीडियो को लाइक करें हमारे चानल सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन जबर दबाएं मिलेंगे नेक्स वीडियो में नए जानकारी के साथ धन्यवाद